बिस्मिल्लारुर्रोहीम, असलामुलेकूम सूडन्स आज की इस कलास में हम लोग डिसकस करेंगे कि वट इज पॉइंटिंग डिवाइस और डिफरन टाइप्स ओफ पॉइंटिंग डिवाइस तो सबसे पहले पॉइंटिंग डिवाइस को डिसकस करते हैं तो पॉइंटिंग डिवाइस क्या होती है ऐसी इनपुट डिवाइस जो आपके कम्प्यूटर स्करीन पे पॉइंटर की बिच्शन को कंट्रोल करने के लिए इस्तमाल करते हैं अब यहां पर मैंने एक word यूज किया कि what pointer अब यहां पर जो pointer word है student pointer एक छोटा सा symbol होता है जो आपकी स्क्रीन पे अपीर होता है तो जैसे के जैसे ही मूव कर रहा हूँ अब यहां पर प्रॉपर करसर आपको नज़र नहीं आ रहा बट आप अपने computer के स्क्रीन पे देखेंगे तो एक white color का एक arrow का निशान नज़र आएगा वो हमारे पास क्या है वो pointer है ठीक है जी अब pointing device के इस्तमालात क्या है अब हम उसको discuss करते हैं pointing devices जो है इसको हम किसी भी text को graphics या किसी भी object को select करने के लिए इस्तमाल करते हैं जैसे के आप किसी file को open करते हैं आप उसको उपर माउस का सर लाकर double click कर देते हैं वो open हो जाती है आप किसी text को select करना चाहते हैं तो वो भी आप माउस के जरीए select कर सकते हैं या किसी button के उपर press करते हैं किसी menu को select करते हैं या किसी icon commands को select करते हैं तो यह हमारे पास क्या है यह तमाम जो चीज़ें मैंने अब से discuss कही है यह pointing devices के जरीए possible है जी अब pointing devices की different types हैं जिसमें सबसे पहले mouse फिर trackball इसके लावा pointing stick है touchpad, touchscreen, light pen, joystick, graphic tablet and pen based system तो आज के इस lecture में हम लोग mouse, trackball और touchpad के बारे में जो है वो discuss करेंगे और बाकी जो है हमारे पास types यह हम next lecture में इन्शाल्ला discuss करेंगे जी तो सबसे पहले हमारे पास mouse है तो mouse की तरफ हम चलते हैं mouse एक most commonly use होने वाली input pointing device है जिसके बारे में आप सब लोग aware हो चुके होंगे जी तो mouse क्या है mouse student एक input जो हो device होती है जो हमारे computer screen पे cursor की position को control करती है अब mouse जो है यह हमारे पास एक flat surface के ओपर move करता है बिल्कुल flat surface होता है उसके अपर जब हम move करते होए यूज करते हैं अब mouse को student computer के साथ दो method से दो way से हम connect कर सकते हैं अब इसमें सबसे पहला जो है वह हमारे पास cable और दूसरा हमारे पास wireless connection है अब यह मैं जो नाम ले रहा हूं wireless connection और मैं नाम ले रहा हूं cable अब यह भी मतलब दो category में आ गए इसका मतलब mouse जो है हमारे पास दो तरह की होंगे एक mechanical और एक हमारे पास जो होंगे वह second जो हमारे पास type होगी वह होगी इसकी यहाँ मैं मैं ने की हो यह optical mechanical and optical अब पहले मैं इसको discuss कर लेता हूं कि types of mouse क्या है हमारे पास एक mechanical type और एक optical type जो mechanical type होती है इसमें एक ball होती है जो कि bottom पे होती है जो आम traditional जो mouse इस्तमाल हो रहे हैं इनकी bottom पे एक ball होती है अब यह ball जैसे जैसे move करेगी यह चार डिरेक्शन में move कर सकती है left, right, top, bottom जैसे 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 जिस direction में ball move करेगी उस direction में आपका cursor move करेगा इस इसका मतलब यह हुआ कि आप अपने hand से इस mouse को control कर रहे हो यानि कि वो ball move कर रही है और उस तरह mouse का जो cursor होगा वो भी उस direction में move करेगा जो second optical है इसमें ball का concept नहीं आया यह latest technology है तो इसमें क्या हुआ इस नहीं wireless connection आ गया यानि कि इसमें जो हमारे पास laser light जो है उसको इसको इसको इसके जरीए जो आपकी mouse की जो है उस पे direction है उसको control किया जा सके तो मैं पिछली slide पे जो है आपको लेके चलता हूँ structure of mouse क्या है तो पहले मैंने आपको mouse की definition बताई माउस को जो है वो बताया कि किस method से जो हम connect कर सकते हैं अपने computer के साथ और अब हम discuss करेंगे structure of mouse क्या है तो structure क्या है student कि mouse जो है ये consist करता है तीन बटन क्यों यानकि एक left बटन एक right बटन और एक wheel बटन अब इसमें सबसे पहला जो है वो left बटन है अब left और right बटन से क्या करते हैं जैसे अभी मैंने आपको पहले discuss किया कि different objects को select करने के लिए files को open करने के लिए किसी text को select करने के लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं जो कि wheel बटन है अब ये जो wheel बटन है ये scroll wheel भी कहते है इसका मतलब है जो large document होते है अब for example आपने MS Word की file में कोई document open किया हूँ 5 pages का है तो आप उसको up down direction में करना चाहते हैं तो वो scroll wheel उसके जरीए आप लोग कर सकते हैं जैसे कि इस mouse में दिखाया गया है कि mouse wire है ये वाली जिसके जो आपके computer के साहा लगी राइट बटन है ये वाला और ये left बटन है ये वाला उसके बाद scroll लोग ये ये mid में होता है ये वाला देखें ये है scroll button और इसको scroll wheel भी कहते हैं जी उसके बाद हम next अपनी जो है वो select के चलते हैं जो कि हमारे पास है track ball जैसे कि आपको ये picture में देखते हुए समझ आगे होगी कि ये बिल्कुल दिखने में mouse है बट ये mouse नहीं है बट इसमें क्या है कि ये alternative of mouse हम कह सकते हैं ठीक है जी तो इसमें होगा क्या देखें इसके top आपको एक red color के यहां पे ball नजर अब ये देखें हम simple कहेंगे कि एक एक एसी device है जिसकी top पे ball होती है अब ये जो ball है ये move कैसे करेगी तो students user जो होता है ये अपने thumb के साथ अपनी finger के साथ इसको move करता है तो जैसे जैसे ये finger उसकी up direction में down direction में left और right move करेगी वैसे वैसे जो cursor होगा यानिक जो pointer होगा screen पे वो भी उसी direction में move करेगा तो अब हम ये भी कह सकते हैं कि जो track ball है ना इसका जो है वो फाइदा क्या है इसका फाइदा ये है कि एक तो कम जगह गेरता है दूसरी बात ये है कि इसकी जो body होती है यानि कि ये जो ball के निचे ये सारी ये जो हो ये खुद move नहीं करती ये as it ए होती है वह ये move नहीं करती यहां मैंने mention किया हुआ है कि to move the pointer you rotate the ball with your thumb your fingers और palm of your hand उसके बाद it does not require much space to use it इसके लिए ज्यादा रिक्वाइर ज्यादा रिक्वाइर ज्यादा ज्यादा रिक्वाइर ज्यादा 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 नहीं होती इसको बाहसानी हम जब इत्समाल कर सकते हैं तो यह major difference है mouse and trackball के अंदर नेक्स्ट हमारे पास है pointing devices कौन कौन सी है based on touching जो touching आपने याद रखना है अपने बुक पे mention कर लेना है touching और surface based जो हमारे पास pointing devices कौन कौन सी है touchpad, graphic tablet, touch screen, light pen और stylus तो आपके बुक पे mention की हुए है ठीक है जी उसके बाद हम अब next slide को discuss करते हैं जी हमारे पास है trackball जो के हमारे पास इसमें हम discuss करेंगे touchpad आपको पहले में एक यहां पिक्चर में दिखा देता हूं तो थोड़ा सा explain करता हूं कि यह देखें अब यहां पे यह mouse यह basically को move करते हुए अपने cursor की position को control करते हैं पहली बात दूसरा point यह है कि इसके भी दो बटन होते हैं यहां पे अगर आप देखें एक left side पे है और एक right side पे है तो इसका काम भी क्या होगा different जैसे मैंने अब बताया है जैसे mouse काम करता है यान किसी object को किसी button को menu icon को मांड बगरा क को control करने के लिए किसी text को select करने के लिए हम इन buttons का इस्तमार करते हैं जी तो यहां पे मैंने mention किया हो a small touch sensitive pad used as a pointing device on some portable computers कुछ computer जो होते हैं इन पे यह touch sensitive pad जो हो already embed किया गया होता है उसके बास है by moving a finger or other object along the pad you can move the pointer on the display screen तो आप अपनी जो computer की screen है laptop की screen है उस पे जो mouse को की position को control कर सकते हैं वो अपनी finger के साथ यानि कि आप simple क्या करेंगे touch pad जो आपके laptop पे दिखाई दे रहा है उस पे आप अपनी finger को move करेंगे तो जैसे जैसे आपकी finger move करेगी जिस direction में move करेगी उसी direction में आपके mouse की जो वो कसर की position होगी वो control होगी तो student आज की हमारी जो lecture की summary है वो यह है कि हमने study किया कि सबसे पहले pointing device क्या होती है pointing device के जो है वो उसमें pointer को हम discuss किया फिर उसके इस्तमालाद देखे उसके बाद हमने यह देखा कि pointing devices कितनी types की होती है उसके बाद हमने इस मेंसे जो आज discuss किया वो हमारे पास है mouse उसके इलावा touchpad उसके बाद trackball जो यह हमारे पास तीन जो हमने type discuss की हैं इन में अगर आपको कोई भी question है या कोई भी problem face करना पड़ती है तो आप जो है वो comment कर सकते हैं मैं उस query को इन्शालला resolve करूँगा तो आज का lecture यहां पर खतम हो चुका है तो इन्शालला नेक्स लेक्चर में मैं आप लोगों को जो बाकी इसकी types हैं वो with diagram और example इसी तरह आपको discuss करूँगा अपना ख्याल लखेगा अल्ला आफिज, stay home, save lives